खबर को शामबी से हैं जहां दुकानदार द्वारा काला बाजारी करने का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि दुकानदार ने सामानों के दाम को दोगुना कर दिया है लीटर में बिकने वाले सामान को किलो में बेच रहा है और साथी चीनी के दाम में भी 10 रुपे की बढ़त देखने को मिल रही है दुकानदार के काला बाजारी को लेकर कोई भी ग्रहक कुछ भी बोलने से इंकार कर रहा है उनका आरोप है कि अगर उन्होंने दुकानदार के शिकायत की तो वो दुकानदार उन लोगों को सामान नहीं देगा इस डर से लोग चुप रहकर बढ़ी केमतों पर ही सामान खरीद रहे हैं